जैसे के हमने लास्ट लेक्चर में टूल्स में से भी टेक्स्ट को लिखके देखा इसके उपर और उसके लावा हमने नई लेयर एड़ करके भी देखा टेक्स का हमने डिफरेंट इनिमेट इनिमेट आउट के प्रिसेट्स भी देखे और हमने इसको नॉर्मल जिस्ता के इनिमेशन होती है की फ्रेम से उस्तिनारी मोवेंट करके देखी यह चीजे अभी तक भी मुझे लगता है कि काफी इंट्रेस् सकते हैं और उसके बाद आप इसके अंदर यूज कर सकते हैं जो के टोटली फ्री हैं मैं आपको बताता हूं तो आप अपने किसी भी नॉर्मल ब्राउजर के उपर जाके सर्च करेंगे इस तरह के मैं यहां पर सर्च कर रहा हूं एनिमेशन कंपोजर यह मैंने सर्च किया यहां पर मेरे पस आ गया और उसके बाद सबसे पहली option मेरे पस यहां पर आ रही है Mr. Horse.com और Animation Composer आपको यहां से मिल जाएगा इस पर मैं क्लिक करूँगा और यहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं Animation Composer 3 यह आपके बस लिखा रहा है तो यहां से डाउनलोड करने के बाद आपको इसको अपने सिस्टम पर इंस्टॉल करना पड़ेगा और इंस्टॉलेशन के बाद आप से फिर यह करिदिंशल समागेगा आप इस पर नया लॉग इन बना सकते हैं नया आईडी बना सकते हैं आपका existing कोई भी email address होगा वो भी इस पर काम करेगा और उसमें से आप नया आईडी बनाने के बाद इस पर आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं और यह सारे प्रॉसेस से गुजरने के बाद आपके पास एक इस तरह की window आजेगी इस तरह का tab आपके पास होगा जिसमें यह आपके पास आपको option दे रहे है प्लग इंस की और packs की दोनों के size भी बता रहा है जो कि बहुत जादा नहीं है आप इसको quickly install कर सकते हैं आपके प आपरेफेक्ट जो हो बंद हो क्योंकि इसने इसको बाद उसके अंदर ही जाके save कर रहा होता है इस वक्त हमारा offer effect खुला है और हम offer effect में जाके इसको बंद कर देते हैं इस वक्त current project इस पर आप काम कर रहे हैं इसको save करना चाहते हैं तो save कर लें और इसको हम try again करेंगे तो इस वक्त यह आप से permission का पूछ रहे हैं इसको हम यहां से yes करेंगे और further यह इसको install करना शुरू हो जाएगा पहले यह download करेगा इसको उसके बाद पर यह इसको install करेगा तो यहां से इसने आपको installation पूरी कर दिये और यहां पर आपको लिखा भी आ रहा है कि install की option क्यूंके obviously installed है तो इसलिए यहां पर install की option है अब हम जाके अपने software को दुबारा खोलेंगे offer effect को यह इसने आपको animation composer का भी बता दिया कि window के tap के अंदर आपके पास animation composer 3 और आगे फर्दर उसकी चीज़े आपके पास आ चुकी है इसको आप ok करेंगे इसको भी यहां से हम ok कर देंगे इसको कैशे का message दे रहा है इसको ok करने के बाद आपके पास यह basic window खुलेगी recent project हम इसको यहां से खुल सकते हैं तो अभी हमारे पास जो यहां पर text की layer पड़ी है उसमें animation मुझूद है जो हमने last time की थी इसको हम यहां से delete कर देते हैं साथी चीज़े आप देख सकते हैं इस वक्त इसमें से delete हो चुकी है animations या प्री से जो भी हमने लगाया बता इस layer को हम चाहें तो mouse से पकड़के उदर start में लेके जा सकते हैं अगर आप बलकुल start से चाह रहे हैं या पिर हमारे पास इसकी option मुझूद है हम bracket in से भी इसको यह composition composite free पर click करूँगा तो मेरे पास एक नई window खुल जाएगी और इसको आप चाहें तो इधर adjust भी कर लें ताकर जिस तरह सारी windows आपकी इधर हैं इस तरह हम इसको नीचे adjust कर लेते हैं या पिर आप चाहें अगर आपको बढ़ी चाहिए तो आप इसको इस तरह यूज कर लें हम इसको explore करेंगे तो हम इसको यहां पर use करते हैं और इस तरह से हमारे पास यह window कुलेगी हम इसके अगर presets में जाएं तो हमारे पास यहां पर text के लिए specific यहां पर यह third tab है जिसके अंदर आपके पास characters words lines मुझूद हैं आप देख सकते हैं कि बिल्कुल आपके पास यहां प को उसका एक display वो उसका दिखा रहा है कि वो यह इस तरह से वो animate in या animate out होगा और आपका यह basically उस effect की जो look है वो यह है तो आप देख सकते हैं कि यह भी बड़े जबदर्स आपके पास preset मुझूद हैं अगर हम इसमें से किसी को भी apply करना चाहें तो हम इसको just select करेंगे जिस इसका मतलब यह है कि in आपका starting point पर लगेगा out आपका end point पर लगेगा जो कि अब इस टेक्स्ट को खतम कर रहा होगा out कर रहा होगा और both करेंगे तो इस वक्त आपका in और out दोनों पर लगज़ेगा हम दोनों point पर लगाते हैं both को select करते हैं और जैसे कि हमारी layer already select थी तो साथ में हमें यह जो इसका out था इसको अलग से move करना पड़ेगा जिससे कि आप देख सकते हैं अब हम इसको play करके यह in हुआ और अब इस point पर यह out हो गया फर्दर अगर हम चाहें तो और भी option देख सकते हैं हमारे पास यहां पर यह window animation composite 3 मौजूद है और आपके पास इसके अंदर भी setting मौजूद है जिस तरह कि अभी हमने जो effect लगाया था उसको apply करने के बाद आपके पास यहां edit में वो सारी options मौजूद हैं जो के animation book कर रहे हैं तो अगर आप इसके in-depth अगर जाना चाहें तो यहां से भी आप इसको वो movement वो animations change कर सकते हैं ब्राउस में दोबारा जाएंगे और हम कोई और effect भी लगा कर देखते हैं अभी हमने characters देखे थे word पर जाते हैं और यहां पर आपके पास different presets मौजूद हैं और इसमें से हम इसको खाली in पर लगा कर देखते हैं और इस वक्त आपको यह message देगा anchor point का क्योंकि anchor point change हो सकते है animation के हिसाब से लेकिन यह साथ में आपको यह भी बता रहा है कि इसमें like normally आप इसको कर सकते हैं अगर हम इसको yes करेंगे proceed करेगा इस वक्त इसको और इस वक्त जो हमारी animation in थी वो कुछ इस तरह से हो गई है और जो हमारी animation out है वो इस तरह से out हो रही है और वैसे मैं आपको recommend करूँगा कि अगर आपको कुई नया preset लगाना है तो आप पुराने को remove कर दें remove करने के लिए जिस तरह ब्राउजर से ही लगाते हैं इसके साथ edit की option है layer आपकी select होगी वीचे से और जिस तरह से यह इस वक्त लग चुके हैं आप इनको यहां से बारी-बारी remove कर सकते हैं और इस तरह करने से आपके पास कोई भी इस वक्त effect या preset नहीं लगावा और अब आप जाके इस पर नया apply करेंगे तो बेशेक हम इसको यहां से करते हैं apply तो आप देख सकते हैं कि उसकी look आपके पास फिर उसके हिसाब से change हो जाएगी आपने बहुत सारी वीडियो में इस तरह की options देखी होंगी इस तरह की animation देखी होगी आप यहां से अपने existing text के पर बना सकते हैं परदर अगर इसके नीचे हम presets के नीचे अगर और जाएं तो हमारे पास यहां पर और भी बहुत सारी options मुझूद हैं यह काफी बड़ी इसमे अगर हम एक दफा देखें तो आप देखें हमारे पास यह पूरे इस वक्त टेक्स बॉक्स बने में जिसमें एक proper animation है कि इसमें आपके पास बीचे यह box भी आ रहा है उसके बार text भी आ रहा है आप चाहें तो इसको भी use कर सकते हैं और further आप इसको भी edit कर सकते हैं जो भी आ मेरे पास यह option मजूद है अगर मैं इस layer को select करूँ तो इसकी सारी options मेरे पास आ जाएंगी जो text मेरे चेंज करना हूँ मैं यहां से change कर सकता हूँ में भी हम यहां से सिर्फ animation add करना चाहें और बाकी text किसी और style में लिखना चाहें तो इस वक्त मेरे पास यहां पर भी by default जो text तो इसकी duration भी बढ़ा सकते हैं just आपको इस layer को बढ़ाना होगा और साथ में इसकी out को भी आपको आगे move करना होगा अब आप देख सकते हैं कि यह इस तरह से in हुआ duration बढ़ चुकी है इस वर और साथ में ही यह out हो गया तो यह वाले जो presets हैं इसको आप अलग-अलग use कर सकते हैं आप same को use कर सकते हैं आप just एक layer को अगर आपको दुबारा इस तरह की चीज़ से यह आप copy paste करके उसको use कर सकते हैं इसकी position आगे कर दें अगर एक आपके पास यह out हो चुका है और उसके बाद आप चाहते हैं कि same preset activity आपके बस दुबारा आए तो अब यहां से इसको select करके इसकी इसका नाम चेंज करके वहां से आपके पास और अगर हमने शुरू में जिस तरह हमारा जो course का नाम है वो भी add करना था तो हम उसको भी शुरू में add कर सकते हैं हम यहां पर इन दो layers को आगे move कर सकते हैं select करके और इसके साथ हम इस वाली layer में अपने पास video editing, second हमारे पास animation और third हमारा vlogging तो हमने एक preset के थुरू बड़ा quick एक title, text हमने इसको animate कर लिया और आप चाहते हैं तो same animation repeat ना करते हैं आप different preset को भी use कर सकते थे further आप चाहें तो इसमें मजीद modification भी कर सकते हैं इसको edit कर सकते हैं आपके पास नीचे option मौजूद है आप text का color change कर सकते हैं अगर मैं इसको rate करना चाहता था में भी तो यह इसको rate कर दिया stroke जो इसके edges आ रहे हैं border है उसको change कर सकते हैं उसके इलावा नीचे और option है जो container है इसका यह जो white box बनावा है इसको भी आप change कर सकते हैं तो आपके पास इस सारी options इसमें मजूद हैं text की positioning बगारा की option भी मजूद है तो यह आप जितना इसको explore करेंगे आपको आप देखें text इसको बाहर कर दिया है तो आप इसको भी यहां से modify कर सकते हैं इसके container को भी आप corner की option है इसमें के round corner बना देगा stroke width देदेगा आप देख रहे हैं कि इसने edges इसको corner खतम कर दी हैं तो इस तरह की बे तहाशा आपके पास इसमें और options ही मजूद हैं आप इनको explore करें opacity बगारा साथी चीज़ें इसमें आप देख सकते हैं और यह तो मैं आपको recommend करूंगा कि आप खुद ही इसको maximum explore करें क्योंकि option हर एक की अलग-अलग हो सकती है container के इलावा जो आपके पास और presets हैं उसमें आपके पास कोई और option हो सकती है तो आप इनको कोई hard and fast याद नहीं रख सकते हैं लेकिन जिस तरह से यह presets different हैं उस तरह से आप इनको modify कर सकते हैं और further edit कर सकते हैं यह text की जितने भी presets हमने देखे यह इस वक्त offer effect के अपने नहीं थे यह हमने free download किये थोड़ा सा procedure था जो कि हमने आपको already explain किया इसके इलावा इसमें इतनी options मुझूद हैं कि आपको किसी भी किसम की text animation या और कुछ इस तरह की animation basic बनानी हो तो आप बहुत असाईनी से बना सकते हैं जरूरी है कि आपका थोड़ा सा control हो जब आप इसको edit करें जब आप चेंज करना चाहें तो आप इसको अपने control में रखते भी कर सकें क्यूंकि बास दफ़ा ऐसा भी होता है कि आप कुछ setting change कर रहे होंगे कहीं से कुछ और हिल रहा होगा तो आपको शुरू में यह मसले face कर पर सकते हैं और इसका सिर्व यही हल है कि आप जितनी practice करेंगे आपकी उतनी command बेतर होती जाएगी और आगे आने वाले और lectures में हम मजीद चीज़ों के बात करेंगे